नमस्कार दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Instagram की किसी Real Post या वीडियो का लिंक कोपी कैसे करें तो चलिए जानते हैं दोस्तो इस वीडियो में इसके लिए दोस्तो आपको अपने Instagram अप्लीकेस्चन को ओपन करना होगा लेखिए दोस्तों मेरे सामने यहां पर गूगल की एक post है या मेरे को पसंद आ रही है अब मानते चलो मेरे को इसका link कोपी करना तो कैसे करेंगी तो यहां पर देखिए दोस्तों आपको उपर 3.0 दिखाई दे रहे हैं आपको इन 3.0 पे क्लिक करना है ठीक दोस्तों जैसे आप 3.0 पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा अब दोस्तों आपके सामने देखें लिंक का बटन आ गया है आपको इस लिंक वाले बटन पर क्लिक करना है जैसे आप वाले बटन पर क्लिक तरोगे तो आपका जो पोस्ट है या फिर वीडियो है उसका लिंक यहां पर कोपी हो गया है हाले में दोस्तों Instagram में एक अपडेट आया है अगर आपके पास Samsung का मुवाइल फोन है और उसके अंदर आप लिंक कोपी करना चाती है तो आपको 3.00 पर क्लिक करने के बाद दोस्तों वहाँ पर लिंक कोपी करने का ओप्शन नहीं मिलता है तो चली मैं आपको दिखा देता हूं दोस्तों उसमें प्रोलम क्या रही है और कैसे आपको वहाँ से लिंक कोपी करना है तो देखिए दोस्तों मैंने अपना जो Samsung का मुवाइल फोन है वो मैंने आपको यहां पर डिस्पेले पर शो कर दिये है तो यहां पर आपको पसंद है मेरे को इसका लिंक कोपी करना तो मैं यहां पर क्लिक करूंगा तो क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहां पर कोई भी लिंक कोपी करने का बटन नहीं है ठीके दोस्तों और अब आपको यहां से इस पोस्ट का लिंक कोपी करना तो इसके लिए क्लिक करना है देखिए दोस्तों यहां पर एक arrow बनावा है पहला तो heart है फिर message का बटन है फिर उसके बाद एक तीर का icon है यानि कि जैसे टेलिग्राम का icon होता है ठीक इसी प्रकार से यह icon है आपको इस icon पर click करने है ठीके दोस्तों जैसे इस icon पर click करोगी तो आपके सामने नीचे देखिए share का button आगया, copy का button आगया, SMS के दुआरा या WhatsApp पर कहां पर share करना है तो आपको नीचे यहां पर जो second का option है जो copy link वाला button है आपको इस पर click करना है ठीके दोस्तों जैसे इस पर click करोगी तो आपकी जो यह post है इसका link यहां से copy हो जाएगा तो इस परकार से दोस्तों आप अप झाल